अस्सलाम वालेकुम everyone and welcome back to my YouTube channel. तो फाइनली Daraz से सारे पार्सल आ चुके हैं जो हम वेट कर रहे थे, चाइना से आने वाले हैं। तो मैंने इनको सबको खोल के पहले से ही देख लिया है कि अगर कुछ डिफेक्टिव वगैरह पीस आएगा तो मैं इसको रिफ़ंड या रिटर्न करा सकती हूँ, लेकिन शुक्र है कि कुछ डिफेक्टिव नहीं आया है। सो अब तक अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दो और बेल के आइकन को ऑल पे सेट करना बिल्कुल नहीं भूलना, ताकि मेरी कोई भी वीडियो आए तो आपको फ़ौरन नोटिफिकेशन मिल जाए। और चलें जी शुरू करते हैं, एक एक करके दिखाती हूँ आपको चीज़ें। तो सबसे पहले मैंने ये मंगवाया था एक होलोग्राफी यानी लेज़र बैग होता है ना, जिसके अंदर कलर चेंजिंग बैग होता है। लाइक मैं भी आपको खोल के दिखाती हूँ, उसमें तीन चार किस्म के कलर्स आ रहे होते हैं। तो ये काफ़ी ट्रेंडी और काफ़ी अच्छा था और इसकी क्वालिटी भी बहुत अच्छी थी, मतलब टेन ऑन टेन क्वालिटी थी। अच्छा, तो इसके अंदर दो साइज़ अवेलेबल थे, एक इससे छोटा था और एक ये वाला साइज़ था। तो मैंने ये बड़ा वाला साइज़ ऑर्डर किया है और ये इस तरीके से कलर चेंज है, लाइक ब्लू, पिंक, गोल्डन। वैसे आपको गोल्डन लगेगा, लाइक फिर साइड में करोगे तो ब्लू लगेगा। इसकी चेन की क्वालिटी भी काफ़ी अच्छी थी और इस तरीके की थी और इसके अंदर काफ़ी ज़्यादा स्पेस है, मतलब आपका अच्छा खासा इसके अंदर मेकअप मतलब स्टोर और कैरी कर सकता है। मैं आपको पहले बता दूँ, अगर आप कोई अच्छे मेकअप बैग ढूंढ रहे हैं तो इस वीडियो में आपको दो तीन बल्कि चार मेकअप बैग आपको नज़र आएंगे, क्योंकि मैंने काफ़ी सारे मेकअप बैग्स ऑर्डर किए थे। मुझे इतने सारे अच्छे लगे तो मैंने कहा ये भी चाहिए, ये भी चाहिए, ये भी चाहिए, तो मैंने सारे ऑर्डर कर लिए। अगेन ये देखो इस तरीके का होलोग्राफी के लाइक पिंक, ब्लू, गोल्डन इस तरीके का शेप होता है। काफ़ी ट्रेंडी और काफ़ी अच्छा लगता है इसके अंदर ना मेकअप रखा हुआ। सो जी अगली चीज़ जो मैंने ऑर्डर करी थी वो ये छोटू सा क्यूट सा सनसेट लैम्प ऑर्डर किया था। ये प्लास्टिक मटेरियल का और इसके अंदर टच सेंसर है। वो मैं निकालूंगी ना, मैं आपको चेक करके भी दिखाऊंगी कि किस तरीके से इसके कलर चेंज होते हैं। इसके कलर भी काफ़ी प्रिटी हैं और यहाँ सेंसर पे फिंगर लगते ही ये लैंप ऑन हो गया है। अच्छा, ये चार्जेबल लैंप है, लाइक वो दूसरे वालों की तरह नहीं है जो लाइक पावर सप्लाई से चलते हैं। इसके साथ आपको इसकी चार्जिंग लीड भी मिल जाती है और ये कुछ इस तरीके का दिखता है, लाइक रोबोट टाइप इसका स्ट्रक्चर है। अच्छा, ये यहाँ से चार्ज हो जाता है और ऊपर इसका टच सेंसर है, लाइक इस पर आप टच करोगे ना तो ये ऑन हो जाता है इस तरीके से। इसके अंदर आपको ना मल्टीपल शेड के कलर मिल जाते हैं, लाइक सिंगल टोन में भी मिल जाएगा, डबल टोन में भी मिल जाएगा, ट्रिपल टोन के भी मिल जाते हैं आपको कलर। मेरी तरफ से ये बिल्कुल रिकमेंड है, आप ले सकते हो और इसकी क्वालिटी भी काफ़ी अच्छी है। अब तक कि मेरी Daraz परचेज़ में सबसे ज़्यादा क्यूट और मतलब कूल और क्यूट प्रोडक्ट यही था। अच्छा, इसके साथ आपको एक ना मैनुअल भी मिल जाता है, इसमें चाइनीज़ में सारी इसकी डिस्क्रिप्शन लिखी हुई है, आपको बिल्कुल समझ नहीं आने वाली है। और इस लैम्प के अंदर एक ऑटो मोड भी होता है, लाइक ऑटोमेटिकली कलर चेंज हो सकते हैं उसमें। सो नेक्स्ट चीज़ मैंने ये केस परचेज़ किया था, लिटरली कोई इतना सस्ता था, लाइक फाइव हंड्रेड रुपीज़ में था। और इसके जो चार्म्स वगैरह ना वो स्टिक ऑन है, आपकी मर्ज़ी आप इस पर लगाना चाहो ना लगाना चाहो। इसकी क्वालिटी भी बहुत ज़बरदस्त थी। सो इनके पास काफ़ी वैरायटी के क्यूट क्यूट केसेस अवेलेबल है, मैं इसका लिंक डिस्क्रिप्शन में डाल दूँगी। मेरी तरफ से बिल्कुल रिकमेंडेड है, आप ख़रीद सकते हो ये। सो, अगली चीज़ जो मैंने Daraz से परचेज़ की थी वो ये अगेन एक और मेकअप बैग परचेज़ किया था। एक मैंने आपको पहले दिखाया है, एक ये वाला है और दो और इस वीडियो के अंदर आने वाले हैं, तो आखिर तक इस वीडियो को देखना।
सो, ये बेसिकली ना ये वाटर प्रूफ मेकअप बैग है तो मैंने सोचा था कि मैं इसके अंदर स्किन केयर वगैरह रखने के लिए इसको यूज़ करूँगी क्योंकि स्किन केयर वगैरह कभी कभार ना जैसे टोनर वगैरह लीक वीक भी हो जाते हैं तो ये वाटर प्रूफ है तो ख़राब नहीं होएगा। तो अगेन ये मुझे थर्टीन हंड्रेड समथिंग का मिला था सारी प्राइजेस ना मैं स्क्रीन पर मेंशन कर दूँगी। इसकी ज़िप की क्वालिटी भी काफ़ी अच्छी है और बैग की क्वालिटी भी काफ़ी अच्छी है और सबसे बड़ी बात इसके अंदर काफ़ी ज़्यादा स्टोरेज है। मतलब आप इसमें काफ़ी सारा अपना मेकअप स्टोर करना चाहते हो तो काफ़ी सारा मेकअप भी स्टोर हो सकता है, स्किन केयर वगैरह भी स्टोर हो सकता है। अच्छा इसके अंदर एक ना ज़िप भी दी हुई है, इसके अंदर आपने ब्रशेस वगैरह या टिंट्स वगैरह या कुछ भी ऐसी छोटी मोटी चीज़ लिपस्टिक वगैरह आप स्टोर कर सकते हो और ये इस तरीके से बंद हो जाएगा। फिर इसकी भी ज़िप काफ़ी अच्छी है और मटेरियल काफ़ी अच्छा है इस बैग का ना, तो मुझे पर्सनली काफ़ी अच्छा लगा। सो, मैंने इसके अंदर ना काफ़ी सारा स्किन केयर स्टोर करके देखा था ना तो जिसका वेट काफ़ी हैवी हो गया था इसने अच्छे से इसको कैरी भी किया था तो मेरी तरफ से ये बिल्कुल रिकमेंडेड है आप परचेज़ कर सकते हो इसको। सो नेक्स्ट चीज़ जो मैंने Daraz से परचेज़ की अगेन वो वायरल और ट्रेंडी प्रोडक्ट है। लाइक अगर आपने चाइनीज़ मेकअप या कोरियन मेकअप की वीडियोस वगैरह देखी तो उसके अंदर इसी तरीके के पफ से ना वो लोग फाउंडेशन लगा रहे होते हैं, इतनी फ्लॉलेस फाउंडेशन लग रही होती है। तो मैंने ये एक्स्ट्रा लार्ज वाला साइज़ मंगवाया था, इसके अंदर एक लार्ज भी आता है, वो जो थोड़े छोटे होते हैं। तो ये थर्टीन हंड्रेड समथिंग के मुझे पड़े थे, इसके अंदर दो आते हैं। इसको आप ना मतलब ड्राई भी इस्तेमाल कर सकते हो और वेट भी इस्तेमाल कर सकते हो। सो ना ये काफ़ी सॉफ्ट और काफ़ी थिक मटीरियल था, काफ़ी अच्छा था, लाइक अच्छे से इससे फाउंडेशन अप्लाई हो जाती है। इसके आप ना उनके पेज से ना जिस पेज से मैंने परचेज़ किया ना सिंगल भी पफ खरीद सकते हो। मैंने ये पूरा पैक परचेज़ किया था। तो इसके अंदर आपको ना एक कंसीलर ब्रश भी मिल जाता है और कंसीलर ब्रश कुछ इस टाइप का दिखता है और इसके ना ब्रशेस भी काफ़ी सॉफ्ट हैं। लाइक आप इसे कंसीलर अप्लाई कर सकते हो या ब्रो बोन को हाईलाइट कर सकते हो, इनर कॉर्नर को हाईलाइट कर सकते हो। तो ये काफ़ी अच्छा ब्रश था और काफ़ी सॉफ्ट ब्रश का था, मेरी तरफ से बिल्कुल रिकमेंडेड है, आप ये भी परचेज़ कर सकते हो। सो, अगली चीज़ जो मैंने परचेज़ करी वो एनी थ्री स्टोर से, लाइक उसके अंदर होता है एटीन हंड्रेड के आपको कोई भी थ्री प्रोडक्ट्स आप खरीद सकते हो। तो उसमें से मैंने ये एक Face Massager ऑर्डर किया था। सो, इसकी पैकेजिंग कुछ इस तरीके की थी, वन सिक्सटी डिग्री मतलब इसका शेप है और क्या कहते हैं ये मुझे सिक्स हंड्रेड रुपीज़ का पड़ा है। तो मैं आपको इसको खोल के दिखा दूँ किस तरीके का था। इसको इसके अंदर बेसिकली वाइब्रेटर है, इसके अलावा इसमें और कुछ भी नहीं है। लाइक अपने आप आपने अपने फेस पे मसाज क्रीम अप्लाई की, उसके बाद इस मसाजर से ना आप अपने फेस को ना लिफ्ट अप कर सकते हो। लाइक अच्छे से आप जैसे आप हैंड से मसाज कर रहे होते हो उसकी जगह आप इसके ज़रिए मसाज कर सकते हो। तो मेरी तरफ से बिल्कुल रिकमेंडेड है और अच्छी चीज़ है। सो, अगली चीज़ जो मैंने Daraz से परचेज़ करी है वो उन लोगों के लिए बहुत बेनिफिशियल होने वाली है जिन लोगों को वैक्सिंग से बहुत डर लगता है और वो लोग थ्रेडिंग वगैरह भी नहीं करवा रहे होते हैं। तो इसके अंदर ना आपको दो कंपोनेंट्स मिल जाते हैं। पहला वाला कंपोनेंट ये है, मैं आपको जूम करके दिखाती हूँ। ये कुछ जिगजैग किस्म के ब्रिसल्स हैं इसके ना। सबसे पहले आपने इससे पहले ट्रिम करना है, उसके बाद इसकी दूसरी अटैचमेंट लगा के जो बाकी के जो रिमेनिंग हेयर्स आपके बच रहे होते हैं ना, वो उसको बिल्कुल ट्रिम कर देता है मज़ीद ना। तो ये मुझे सेवनटीन फिफ्टी रुपीज़ का मिला था आई थिंक। इसके अंदर एक ये ब्रश भी मिलता है और ये दूसरी वाली अटैचमेंट है जो मैंने आपको बताई थी। आफ्टर ट्रिमिंग इसको उसके अंदर फिक्स करके फिर बाकी के रिमेनिंग जो होते हैं ना वो हेयर से रिमूव होता है। और ये चार्जिंग लीड भी इसके अंदर मौजूद होती है। तो ये चार्जेबल है, इलेक्ट्रिसिटी का इसमें कोई कंज्यूम नहीं, बस आपने चार्जिंग करनी है। उसके बाद फिर इसको अच्छा सा इसका थ्री टू फोर आवर का बैकअप है। अब ये वाली अटैचमेंट हटा के ये दूसरी वाली अटैचमेंट लगाना है आफ्टर ट्रिमिंग। उसके बाद फिर आप इसको बेसिकली इसका एंगल इसमें मेंशन है कि आप फोर्टी फाइव डिग्रीज़ के ऊपर इसको रख के करें, बिल्कुल नाइन्टी डिग्रीज़ में नहीं करना, नहीं तो फिर आपकी स्किन हर्ट हो सकती है। सो नेक्स्ट चीज़ जो मैंने Daraz एनी थ्री स्टोर पे अपने ऐड टू कार्ट करी थी वो ये वाला मेकअप बैग था। इसके अंदर ना दो वेरिएंट अवेलेबल होते हैं, एक पांडा वाला था इसके अंदर और एक ये बियर वाला था। तो पहले मैंने पांडा वाला ऑर्डर किया था पर वो आया नहीं था, कैंसिल हो गया था ऑर्डर। सो फिर मैंने ये बेयर वाला ऑर्डर किया था। उस वक्त मुझे ये इतना अच्छा नहीं लग रहा था, लेकिन जब ये डिलीवर हुआ ना तो ये वाकई में बहुत अच्छा था। सेकेंड मेटल की ज़िप है, ज़िप की क्वालिटी भी काफ़ी अच्छी है। बैग का मटीरियल लेदर का है और सिक्स हंड्रेड रुपीज़ में आपको इतना अच्छा बैग मिल रहा है। तो जल्दी से इसको ऐड टू कार्ट कर लो, इससे पहले ये आउट ऑफ स्टॉक हो जाए। इसके अंदर आपका डे टू डे का मेकअप स्टोर हो सकता है। लाइक टचअप के लिए हम लोग फेस पाउडर रखते हैं या लिपस्टिक वगैरह रख लेते हैं, मस्कारा, लाइनर, इस तरीके की छोटी मोटी चीज़ें आप इसके अंदर अच्छे से स्टोर कर सकते हो। इसका मटेरियल काफ़ी अच्छा है और इसकी क्वालिटी भी काफ़ी अच्छी थी। लाइक सिक्स हंड्रेड रुपीज़ में आपको इतनी अच्छी चीज़ मिल रही है तो और क्या चाहिए। मेरी तरफ से ये बिल्कुल रिकमेंडेड है। सो नेक्स्ट चीज़ जो मैंने Daraz से परचेज़ की वो ये ट्रेंडी से इयरिंग्स परचेज़ किए हैं। लाइक मैंने काफ़ी सारे इंटरनेशनल ब्लॉगर्स या इन्फ्लुएंसर वगैरह को देखे हैं, उन लोगों ने इसी तरीके के इयरिंग्स पहने हुए होते हैं और मैंने शीन पे भी देखे थे तो उसकी प्राइस काफ़ी ज़्यादा हाई थी। तो मैंने मैंने Daraz पे देखा तो उधर भी इसी तरीके के इयरिंग्स हैं, लेकिन ये काफ़ी ज़्यादा रीज़नेबल प्राइस में मुझे मिल गए। लाइक फोर फिफ्टी रुपीज़ के मुझे फाइव पेयर्स मिले हैं। इसके अंदर ट्विस्ट वाले हैं, पर्ल वाले हैं, स्क्वायर वाले हैं। अच्छा, इन इयरिंग्स की क्वालिटी काफ़ी अच्छी है, पर इनके जो पीछे स्टॉपर्स हैं ना उनकी क्वालिटी बिल्कुल अच्छी नहीं है। तो सो आपको किसी और इयरिंग्स के स्टॉपर्स लगाने पड़ेंगे इसके अंदर। तो नेक्स्ट वाले जो इयरिंग्स थे वो ये भी, इसके भी सारे स्टॉपर्स निकल जाएंगे। इयरिंग्स की क्वालिटी अच्छी है पर स्टॉपर की क्वालिटी अच्छी नहीं है। तो उस हिसाब से मैं इसको एट आउट ऑफ टेन दूंगी, मेरी तरफ से रिकमेंडेड है। बस आपको इसके अंदर अपने दूसरे इयरिंग्स के स्टॉपर लगाने पड़ेंगे, बाकी क्वालिटी अच्छी है। और ये यहाँ पे भी देखो सारे स्टॉपर्स निकल गए। तो मैं एक एक करके दिखाती हूँ। एक ये सर्कल वाले हैं, ट्विस्ट वाले हैं इसके अंदर, एक ये इसके अंदर छोटा छोटे वाले भी आएंगे ट्विस्ट में।
तो एक ये पर्ल वाले हैं, क्वालिटी इनकी काफ़ी अच्छी है पर इनके स्टॉपर अच्छे नहीं हैं। ये इसके अंदर जो है रेजिन वाले हैं, ये रेजिन मटेरियल के हैं। तो मुझे ये काफ़ी ज़्यादा अच्छे लगे, स्पेशली ये जो ग्रीन वन है और एक जो दूसरा वाला जो ग्रीन है, ये काफ़ी ज़्यादा अच्छा है। मतलब इसकी क्वालिटी अच्छी है और फोर सिक्सटी रुपीज़ में मिल रहा है, तो मेरे ख्याल से ये काफ़ी अच्छा है और Affordable ऑप्शन है। अच्छा, फोर सिक्सटी रुपीज़ में ईच सेट है, सारे के सारे नहीं है फोर सिक्सटी रुपीज़ में। लाइक पाँच पेयर का सेट फोर सिक्सटी का है, कोई पाँच पेयर का सेट फोर फिफ्टी रुपीज़ का है। सो अगेन मेरी तरफ से ये बिल्कुल रिकमेंडेड है, बस इसका स्टॉपर का इशू है, स्टॉपर आपको दूसरे लगाने पड़ेंगे, ये वाले बिल्कुल अच्छे नहीं हैं। सो नेक्स्ट चीज़ भी मैंने Daraz एनी थ्री स्टोर से परचेज़ करी, ये भी मुझे सिक्स हंड्रेड रुपीज़ की मिली है। बेसिकली ये एक रेजिन मिक्सिंग पैलेट है। लाइक हम जब डी आई वाई या हैक्स वगैरह को ट्राई कर रहे होते हैं ना, तो उसके लिए काफ़ी अच्छा है। अलग से पैलेट, जैसे हम लोग स्टील की पैलेट्स वगैरह होती हैं, मिक्सिंग पैलेट्स होती हैं, ये रेजिन की है। तो ये मुझे सिक्स हंड्रेड रुपीज़ की मिली। इसकी क्वालिटी भी काफ़ी अच्छी है और अच्छे से इन्होंने एजेस भी उन्होंने मेटेलिक कलर से मतलब डेकोरेट करके दिया हुआ था। ये काफ़ी अच्छे, इसमें काफ़ी ज़्यादा शेप भी हैं, तो मेरी तरफ से बिल्कुल रिकमेंडेड है। सो जी अब जो हमारी नेक्स्ट परचेज़ है वो उसी रेजिन मिक्सिंग पैलेट के लिए मैंने स्पैचुला परचेज़ किया है। स्टील का है, बेसिकली डबल हेडेड है, मतलब एक साइड पे इसकी ना पॉइंटेड है और दूसरे साइड उसकी फ्लैट है। तो ये मिक्सिंग के लिए काफ़ी अच्छे से काम करता है। मैं इसको ना जूम करके भी आपको दिखाती हूँ अच्छे से ना। तो ये वाली जो साइड है ये ना नुकीली मतलब पॉइंटेड एज है और थोड़ी सी उभरी हुई भी है, और ये दूसरी जो है ये फ्लैट है। लाइक फ्लैट वाली साइड ना बेसिकली मिक्सिंग के लिए इस्तेमाल होती है और वो जो पॉइंटेड है ना क्रश करने के लिए इस्तेमाल, जैसे हम आई शेडो क्रश कर रहे होते हैं मिक्सिंग के लिए, कलर्स निकाल रहे होते हैं, तो वो उसके लिए बेस्ट है। तो मेरी तरफ से बिल्कुल रिकमेंडेड है। और यहाँ पे ये हमारे पूरा पैलेट का सेट कंप्लीट हो गया, रेजिन मिक्सिंग पैलेट और उसका साथ में स्टील का स्पैचुला। तो मेरी तरफ से दोनों प्रोडक्ट रिकमेंडेड हैं, आप खरीद सकते हो। सो, अगला प्रोडक्ट जो है ना वो हमारा मेकअप बैग है और ये लास्ट मेकअप बैग है। तो ये मैं आपको खोल के दिखाती हूँ और ये काफ़ी अच्छा है। इसके अंदर काफ़ी ज़्यादा जगह है और काफ़ी मतलब हद तक आपका ना मेकअप इसके अंदर स्टोर हो जाता है। और स्टोर होने के बाद ना एक छोटा सा पाउच बन जाता है। मैं आपको दिखाती हूँ इसको खोल के। अच्छा, इसके अंदर ना काफ़ी सारे कलर्स अवेलेबल थे, ब्लैक था, ब्राउन था, पिंक था, वाइट था। तो मुझे वाइट काफ़ी ज़्यादा क्लासी लग रहा था तो मैंने वाइट परचेज़ किया। मैं इसको खोल के दिखाती हूँ, इसके अंदर कितनी सारी स्टोरेज है। ये देखो, इसके अंदर सारे कंपार्टमेंट हैं। सो यहाँ आप अपनी कोई भी छोटी पैलेट स्टोर कर सकते हो, कॉन्टोर पैलेट रख सकते हो, कोई भी लिपस्टिक्स या लिक्विड लिपस्टिक्स वगैरह इसमें स्टोर कर सकते हो। बीच मिडल में हमें एक और कंपार्टमेंट मिल जाता है, इसके अंदर आपने ब्रशेस वगैरह अच्छे से स्टोर कर सकते हो। बीच में आपने को फिक्सर रख लेना है, फाउंडेशन वगैरह रख लेना है। यहाँ पे अगेन अपना हाईलाइटर या ब्लश वगैरह रख सकते हो। तो इसके अंदर काफ़ी सारा मेकअप आपका स्टोर हो जाता है। अगेन जिप की क्वालिटी भी काफ़ी अच्छी है, काफ़ी हाई क्वालिटी की प्रोडक्ट है।
मुझे ये फिफ्टीन हंड्रेड रुपीज़ का मिला था आई थिंक, और इसकी क्वालिटी मतलब उस हिसाब से काफ़ी ज़्यादा अच्छी है। सो ये बंद करके कुछ इस तरीके का ना पाउच सा बन जाता है, उसमें आपका काफ़ी सारा मेकअप स्टोर हो जाता है। सो ये बंद होने के बाद कुछ इस तरीके का बॉक्स सा बन जाता है और जब भी आपको मेकअप निकालना होगा इसकी जिप खोलो, ये बिल्कुल फैल जाता है, आराम से आपकी चीज़ें मिल जाती हैं। जैसे बाकी मेकअप पाउचेस में कहीं लिपस्टिक नहीं मिल रही होती, कहीं कुछ नहीं मिल रहा होता है, तो ये बिल्कुल पूरा ही खुल जाता है, तो सामने सारी चीज़ें नज़र आ जाती हैं। तो मेरी तरफ से बिल्कुल रिकमेंडेड है। इसकी क्वालिटी भी काफ़ी अच्छी है और मटेरियल भी ज़बरदस्त है और कलर रेंज भी काफ़ी ज़्यादा अच्छी है और फिफ्टीन हंड्रेड रुपीज़ में मिल रहा है और तो रीज़नेबल भी काफ़ी हद तक है ये। सो, अगली चीज़ जो मैंने Daraz से परचेज़ की थी वो ये क्यूट से आई लैश कर्लर्स परचेज़ किए हैं। अच्छा, इसके अंदर दो आते हैं, एक वाइट कलर में आ रहा था और एक ही पिंक कलर में। तो मुझे पिंक वाला ज़्यादा अच्छा लग रहा था, मैंने पिंक वाला ऑर्डर किया। इसके अंदर एक आउटर लैशेस के लिए है कर्लर, वो जो छोटा वाला है, और एक जो बड़ा है जो नॉर्मल कर्लर होता है आई लैश का। तो ये दोनों मुझे फाइव सिक्सटी रुपीज़ के मिले हैं। अगेन ये अफोर्डेबल हैं और बहुत क्यूट है। प्लास्टिक मटेरियल है पर इतना भी कोई लोकल प्लास्टिक नहीं है, अच्छी खासी हाई क्वालिटी की प्लास्टिक है। सो ये वाला जो है वो आउटर लैशेस को कर्ल करने के लिए या इनर लैशेस को कर्ल करने के लिए है, और जो दूसरा वाला है वो नॉर्मल जो होता है ना हमारा आई लैश कर्लर, उसी की तरीके का है। सो ये ऊपर से लॉक खुल जाता है और फिर आप इसको करके आई लैश अपनी कर्ल कर सकते हो। सो ये काफ़ी क्यूट सा लगता है आपकी वैनिटी के अंदर रखा हुआ। और इसके साथ ना आपको एक बैंड मिल जाता है कि वो वाला बैंड अगर आपका ख़राब हो जाए तो आप ये वाला डिटैच करके उधर अटैच कर सकते हो। इसी तरीके से ना छोटे वाले कर्लर के अंदर भी आपको एक अलग से बैंड मिल जाता है, उसको निकाल के आप उसमें लगाओ। तो मेरी तरफ से ये प्रोडक्ट भी बिल्कुल रिकमेंडेड है, आप खरीद सकते हो और बहुत ही ज़्यादा अफोर्डेबल भी है। तो नेक्स्ट चीज़ जो मैंने परचेज़ की है वो Daraz एनी थ्री स्टोर से परचेज़ की है। ये Triangle Puff है, लाइक वेलवेट पफ है, जिसको हम समोसा पफ भी कहते हैं कि सुना। तो ये काफ़ी सारे ब्लॉगर्स को मैंने इस्तेमाल करते हुए देखा है, तो मैंने भी ये परचेज़ करी और मुझे बहुत रीज़नेबल प्राइस में मिल गया। सो इंस्टाग्राम पे मैंने इसकी प्राइस देखी थी तो एक पफ टू फिफ्टी या थ्री फिफ्टी रुपीज़ का था, लेकिन मुझे यहाँ एनी थ्री स्टोर पे सिक्स हंड्रेड के फाइव पफ्स मिल लगा। काफ़ी सॉफ्ट और काफ़ी वेलवेट मटेरियल के हैं और इससे अच्छे से आप अपनी अंडर आइज़ को बेक कर सकते हो। सो अगेन मेरी तरफ से बिल्कुल रिकमेंडेड है, आप जल्दी से इसको परचेज़ कर लो, नहीं तो ये आउट ऑफ स्टॉक भी हो सकते हैं। सो नेक्स्ट चीज़ जो मैंने Daraz से ऑर्डर करी थी, काफ़ी टाइम पहले मैंने ऑर्डर की थी, मैंने सोचा इस वीडियो में दिखा दूँ क्योंकि पिछले वीडियो में मैं इसको दिखाना भूल गई थी। सो ये एक नैनो मिस्ट स्प्रे है, लाइक इसके अंदर अपना कोई भी टोनर हो गया, अपने रोज़ वाटर वगैरह हो गया, उसको इंसर्ट करना, फिर इसकी ना नैनो पार्टिकल्स की मिस्ट आप अपने फेस पे इसको स्प्रे कर सकते हैं इससे, तो अच्छे से आपकी स्किन के अंदर ना वो जो टोनर होता है या मिस्ट होती है वो अच्छे से पेनिट्रेट हो जाएगी। तो अगेन ये मुझे सिक्स हंड्रेड रुपीज़ का मिला था और ये चार्जेबल है। इसके अंदर एक साइड पे मिरर है और फिर देन आप इसका ट्विस्ट करो तो इसका कंटेनर ओपन हो जाएगा। आप अपना रोज़ वाटर मिस्ट टोनर जो भी आपको डालना है उसमें डाल के इसका बटन जो है वो नीचे की तरफ स्लाइड कर दो तो ये स्टार्ट हो जाएगा और इसके साथ साथ लाइट भी ऑन हो जाएगी। और इसको वापस से स्लाइड अप कर दोगे तो ये ऑफ भी हो जाता है। सो अगली चीज़ जो मैंने Daraz से परचेज़ करी वो स्किन केयर से रिलेटेड है। सो बेसिकली मैंने बायो एक्वा के आई पैचेस परचेज़ किए थे। ये आपकी अंडर आइज़ को इतने अच्छे से हाइड्रेट और मॉइस्चराइज़ कर देते हैं कि मतलब इस सर्दी के सीज़न में आपको हाइड्रेशन की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। आपके फेस को तो है ही है, आपके अंडर आइज़ को भी बहुत ज़्यादा हाइड्रेशन की ज़रूरत है। तो मुझे ये सिक्स हंड्रेड रुपीज़ का मिला था और ये काफ़ी ज़्यादा अच्छे हैं बायो एक्वा के। अगर आपने बायो एक्वा के शीट मास्क वगैरह इस्तेमाल किए हैं तो आपको पता ही होगा कि बायो एक्वा की प्रोडक्ट्स कितनी ज़्यादा अच्छी होती हैं। सो मेरी तरफ से बिल्कुल रिकमेंडेड है। इसके अंदर आपको सिक्सटी आई पैचेस मिल जाते हैं। तो सो नेक्स्ट चीज़ जो मैंने Daraz से परचेज़ करी वो अगेन स्किन केयर से रिलेटेड चीज़ है। So these are Korean formulated sheet mask ना। कोरियन स्किन केयर के बारे में आपको पता है सबको कितने ज़्यादा अच्छा होता है कोरियन स्किन केयर के प्रोडक्ट्स। तो बेसिकली इधर पीछे इसके सारे के सारे आपके फ्लेवर्स मेंशन हुए हुए हैं, शेल्फ लाइफ मेंशन हुई है थ्री इयर्स है। तो मैं आपको एक एक करके खोल के दिखा देती हूँ। अच्छा, इस बॉक्स के अंदर आपको ten piece of sheet mask मिलते हैं और अगेन ये अफोर्डेबल है, लाइक एट हंड्रेड या सेवन फिफ्टी रुपीज़ के आपको टेन शीट मास्क मिल जाते हैं। और इनकी पैकेजिंग देखो कि कितनी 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 हसीन पैकेजिंग है इसकी। तो फर्स्ट वाला जो है हमारे पास ये वाटरमेलन का है, दूसरा पीच फ्लेवर का है, फिर चेरी ब्लॉसम फ्लेवर का है, लेमन फ्लेवर का है। अच्छा, इसके ऊपर सब में मेंशन हुआ है ये किस किस मतलब पर्पस के लिए। दूसरा मिल्क का था, ये ऑलिव वाला है, फिर लेवेंडर है, फिर ये क्यूट सा गोट मिल्क का है, इसके अंदर काफ़ी क्यूट सा मतलब गोट बनी हुई है। और फिर नेक्स्ट जो है हमारे पास एलोवेरा का है और लास्ट जो है वो रेड जिनसिंग का है। अच्छा, इन सब के ऊपर पर्पस लिखा है, कोई वाइटनिंग के हैं, कोई नरिशिंग की हैं, कोई मॉइस्चराइजिंग के हैं। मैंने अब तक इसको इस्तेमाल नहीं किए लेकिन क्वालिटी वाइज ये मुझे काफ़ी ज़्यादा अच्छे लग रहे हैं। सो अगेन मेरी तरफ से ये बिल्कुल रिकमेंडेड है और बहुत ही रीजनेबल प्राइस में आपको कोरियन फॉर्मुलेटेड शीट मास्क मिल रहे हैं, तो आपको और क्या चाहिए। So last but not least जो मेरी आखिरी Daraz परचेज़ है वो ऑयली स्किन वालों के लिए बहुत ज़्यादा अच्छी चीज़ है। लाइक अगर आपके फेस पे बहुत ज़्यादा ऑयल आता है आफ्टर मेकअप या बिफोर मेकअप, तो आप इसके रोलर के ज़रिए ना अच्छे से आप उसको ना वाइप ऑफ कर सकते हो। ये जो इसके अंदर एक वॉल्केनिक रोलर होता है वो बेसिकली आपके फेस के जितना भी ऑयल है ना वो अपने अंदर एब्जॉर्ब कर लेता है। आपको बस इसको इसको रोल ऑन करना है तो ये जो इसके अंदर जो स्टोन डला हुआ है ना ये वाला, आपके फेस से जितना भी ऑयल होता है ना वो अपने अंदर एब्जॉर्ब कर लेता है। उसके बाद फिर आप इसको वाटर वार्म वाटर से इसको वॉश ऑफ कर लो तो ये बिल्कुल साफ़ हो जाता है। तो अगेन ये बहुत रीज़नेबल प्राइस में मुझे मिला और काफ़ी अच्छा प्रोडक्ट है। लाइक ये लिपस्टिक के शेप का ईजी टू कैरी है, आप अपने किसी भी बैग वगैरह में आराम से इसको कैरी कर सकते हो। तो मेरी तरफ से बिल्कुल रिकमेंडेड है, आप परचेज़ कर लो। सो फाइनली ये था आज का छोटा सा मिनी सा Daraz हॉल। अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ मेरी वीडियो को लाइक करना, ज़्यादा ज़्यादा शेयर करना और कमेंट में बताओ और किस तरीके की वीडियो आपको चाहिए। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।